दश्ते तनहाई में रिष्टों का यूँ तूटा अंदाज जिल की देलीज पे रुख जाती है मेरी आवास फिर से रिष्टों को दिया मैंने सहारा कैसे जिल्दगी तुझे से किया मैंने गुजारा कैसे जिष्ट का दूसरा ढूंडा है किनारा कैसे जेना जेना आण दर्देदु के वासते दर्ददिल के वास्ते पैदाक्किया इनसान को वर्नतावत के लिए कुछ कम न थे करो बया पैदाक्किया एक बाताए जोड़ोगोजदू पैदाक्किया जड़ोजदू जोड़ोजदू जोड़ोजदू कर दो कर दो कर दो गलाई प्राइबने प्राइबने वन्हें आज़ें प्राइबने प्राइबने आजियों कुछारे विले बाते हैं अरे हो अरे सत्यानाज जाए तेरा अरे लमड़े को भी बगल में लेके सो रा अरे सूरा सबा नेजे पे आगे हो अरे उठ जा क्या हो गया मा अरे होना क्या है उठ जा फजर की नमाद तो छोड़ दी दिन चड़ गया है उठ जा ना एक राहा फपद्दीन ए ताम भी जाने है दीन में सक्थी नहीं है अरे देन में सक्थी ना है पर फर्रज में माफी भी लिना उठ जा घर में नहूसत पड़े अच्छा माच्छा उठतें है एक अच्छा पनाओ तो लूप करके उठ जाया अरे चल्ट जा नदीम तू तो उट जा, उट जा यार, जा नहूसत मारे, गोरे घर में नहूसत मारे फिरा जा, ऐसी बेसुरी आवास सुनके किसको नीम आएची, तुम बख्षी मारे तुम, अब उट जा, जलाद की आवास नहीं सुने तुने, सुबह सुना, जातने, जातने, सास और बहु का जगड़ा तो सुना था, मगर सास और दामाद का जगड़ा पहली बार देख रही हूं, और कब से देख रही हूं। अई शकीला, सच कहूं, आज तेरी अम्मा पहली बार परिशान हुई, ए हमार दिल से पूछ, जिस तर्यों हमने हसने और नदीम को जगान की कोशिश की और वो ना जागे, पहली बार हमारा दिल परिशान हूं। अरे अम्मा, वो तो कभी भी नहीं जाकते, इसमें भला परिशान होने वली क्या बात है। और रही बात नदीम की, तो अम्मा, इस उम्म में बच्चों को खेल और सोने के लव और काम क्या होता है। रतू भी अपने शोर की तरह बाबली लगे। नतीजा अपने दिल से ना हलात को देख के अखस करे। जो नेंद उतने देवे, उसके पीछे नशा होगे। होश कर, होश। सुग्रा, जल्दी से लशी लेया, बच्चों को इस स्कूल से देर हो रही है। लशी छोड़, मैं डालती हूँ जग में तु ये बच्चों को देख या। ये भी लेजाए। सुग्रा, ये बच्चों को लसी दे, और बच्चों के अभबा को भी बुला ले। अम्मा ने देखा ना तो बोलेंगी। हमार उमर में आके तुम भी बोलोगी। वालेकुम असलाम अलीकुम चलो बच्चोँ जल्दी जल्दी नाश्ता करो। अई अरे के बना लियो नाश्टे में अई सब खावें नदीम तू क्यों ना खा रहा नदीम तू क्यों नहीं खा रहे हैं है क्यों भई जब फिर पापा ने मजून खिलानी शूर किया फिर अब नेंदी आतिया भूख नहीं लगती अई सत्या नाज जाए सकीला अई तेरे सौर का है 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 अई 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 देख देख हम क्या सोचे थे वही निकला अरे माशाला माशाला अलेकुम अस्सलाम मेरी फॉज नाश्टा कर रही है अपा क्या टुकर टुकर देख रहा है मेरी सब अचल नाश्टा खत्म कर अबाजी मैं भूक हूं सुन लेओ भूक ना है अजी सुन लिया कवे है भूक नहीं है सुन लेओ तु समझ भी लेओ अरे बच्चे को मासूम को माजून खिला खिला उसका मेदा खराब कर देओ लो कर लो माशाला क्या हो गया तुमारी अमा को सुबा सुबा अरे मा किस बात का गुस्सा है मेरे को बताओ हाँ बोलो क्या बाता है बोलो अब बताओ, क्या कहो तुम, क्या कहा रही हो जहर, अच्छ, तुखा ले नहीं, हमको बना कुछ सरम कर, को हया कर असने अम्मा, इस करे हैं हम अपनी अम्मा से इस करे हैं और उसी इसका तकासर है दामाद होने के बावजूद हमने आज तलक, तुम्हारे सामने उंची अवाद में बात ने की उंची अवाद में बात न की अलाद का सत्या नास कर दियो तुम हसने किस की अलाद का अपनी अलाद का, नदीम की बात करें हम अपनी उलट फुलट माजूने खिला खिला बच्चे का बिड़ा घरक कर दियो तुम यो क्या बात पिकती ढूने अमा ये जो लॉन एना नदीम याद खियो हमारी बात एक दिन हमरी हिकमत की सल्तनत का सुल्तान बने है हमत रहेगी उस बिचार में तो सल्तान बनेगा अरे हम समझे थे कि उछोटा बच्चा है तुम्हार इस मारे तुम उसको अपने बगल में लेके सो हमका क्या पता कि तुम अपनी माजून किला किला बच्चे का सत्या नास कर देओ अमा जान आपबार वदू को पताती है मेरा काम तो तुम करते नहीं और बाथ की जढ़ी बूटिया सारी रात को उठते हो क्यों मजून बरी मिंटी खिलाते है ए हस्तिँ ए हस्तिए दूप के मर जा ढूप के मर जाते चोटे बच्चे को अपनी माजून किला किला पागल कर दे हो भूक मर गई उसकी रे अमा हमारी तरफ भूर के मत तेको ये तो हमार प्लानिंग थी ये जो लॉना है ना नदीम ये बहुत एक कामचोर है मा का काहा नहीं माने है हमने पिलान किया इसे हम माजून कुटवाते हैं ताके इसे काम करने की आदध पर जाए कैसा अल्ला जाने हमार हमें तुहार के करतूतों का पहले पता होता तो शकीला का हाथ कभी तेरे हाथ में न देते हम् यो बात तुमने सोला आने बिलकुल सही के ही अमा तभी तो तुम्हार लाडली इजास कैसे खुद्दर हुई ना उसे मा की महबत मिली और ना ही बाप का दबदबा ए बसकर इजास हमरी खुद्सरना है समझदार है समझदार अरे तु उसको इतना तंग किये क्यों घर छोड़न पे मजबूर हो गई ना अमा हम उसे इतना गलत ना समझें जितना तुम उसे सही समझो हो अरे चल तो आर मुँ में खाक हम्हाला ना करे अरे अमा जान आप दोनों की बहस में बच्चों को स्कूल से देर हो रही है चलो बच्चों जल जल दी खाओ अफ़ला माले को मामा जी चलो खुदा हाफिज और बाप सी सीदे घर आयो समझाई एक भी इदर उदर हुआ तो बस कान के नीचे रख देंगे और हाँ अगले जुमे तलक सब सोच के रखो कि कौन केके बने सुख्रा चला जा तू भी खा ले अब बाबा जार हमारी मा का है आप हमें मारी मा से क्यों नहीं मिलवाते है बाबा जान अब चुपके हो गए हमें बताए ना हमारी मा का है सब बच्चों की मा है हमारी मा की नहीं है हमारी अमी हमें वापिस ला दे ना बाबा जान क्या सोच रहे हो हसन बेटा कुछ नहीं है अब बच्चों की बातों के बारे में सोच रहा था बच्चों के तकाज़ से परिशान हो जाता हमें हाँ तो बच्चे सही तकाज़ा कर रहे हैं तुम उनका तकाज़ा मान लो मैं भी तुम्हें यही मश्वरा दूँगी बेटा ना जाने वक्त जिंदगी के दिये को कब फूंक मारते और फिर मैं कब तक बच्चों को संभा लूँगी देखो बेटा बच्चों की जिंदगी में मा की कमी भी तूर हो जाएगी वैसे भी बच्चे तुम से मा का तकाज़ा करते हैं तुम उनके लिए मा ले आओ अपा यह कोई आसान फैसला नहीं है इस फैसले तक पहुँचना बड़ा दुश्वार का भी यह जो शादी होती है यह एक लाटरी की तरह होती है जो है पसंद की हो या आरेंच अपा दुणन जब घर में आ जाती है तो तब पता चलता है के लाटरी दुख के सहरा में खुरी है या सुख के आंगन में देखो बेटा जब औरत घर की हो जाती है न तो वो घर के हलात के साथ साथ मुसाफिर की तरह चल पड़ती है आप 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 देख लें अरे बेटा इसमें देखने वाली कौन सी बात है है तो वो तलाक्याफता लेकिन मू मत्थे लगती है और सुखड भी बहुत है और देखो तुमने नेक काम के लिए शादी करनी है और नेक काम में अल्ला खुद ही फरकत डाल देता है और इस सुने घर में बहार बे आजाएगी मैं कल ही तुम्हारे रिष्टे की बात पकी करती हूँ ठीक है अपा मावे शेर अमा जी यह नूरपुर से आएं और यह भल्वाल से है यहाँ है आए इतनी दूर से हमार कने के लेँन आए तवडे इनसाफ दिया जुम्हा सुनके ईसी तवडे कोलू इनसाफ लैंड लेंड़ आएँ इनसाफ लैंड नहीं ताड़े कोलू मेरी मासूम तीदे कतलदा परमट लेना है ने एक ही बात तमीजी कर रही है मैं बत तमीजी नहीं कर रही है ठीक बोर रही है आमोश हो जा सारे खबरतार जो अब कोई बोला लड़ाई करनी थी तो अपने घर बैठके लड़ते हमारे कने के लेना है इन साफ लेन लेना है अमा जी जो इस साफ लेना है तो आपस में कोई बात ना करे जिसने बात करनी हो हम से करे बता है बता के मसलों सिद्धा जा मसला है अमा जी ये मेरा कला कला पुतर है ते इन्ने ऐस कोड़ी नू खूते पानी बरदी नो वेखले इनने मैं नुकारा के क्या है अबाजी कुड़ी लेनी है ते उने कोई लेनी है मैं पिंड़ दा जिमीदार दोम रब्याना मालक अमा जी ते ए बिल्ले लो आर दी थी बड़ा हिंदा मेरा की जोड पर एक पुट्र ही कोई सी एस वास्ते मैं रिष्टा मंगणू वी गया शगन हो गयां मंगणी ही हो गई है शादी डाय हो गये पर जिदो मैं कारबोर के आया तो मेरे पुट्र ने शादी तो इनकार कार दिता है आज़ा क्या है तोड़ी तरह मेंनों ही तचका लगया है माजी बजा पुछी है ते रोपय है कैन लगगा बेशक मेंनों गोड़ी मार देओ मैं यह विया नहीं करांगा जे तुसी जबरदस्ती कीती ते मैं जैर खाके मर जांगा ओव एस लगी के एकुडी छे मेंने तक आजम दी मंग रही है ते फिर पुटर ने वी दस्या के सारा पिंड जान दा है के एकुडी रोज आपने मंगेतर नों मिल दी भी सी ते उन्देनाल कली मिल लेते भी जान दी सी और उन्हें कें दी गिए जे थू अपने पुटर दी जांज लेके नाया ते मैं अपनी कुडी भी मार देनी है ते ते तेरे पुटर नों भी मार देना है ओन दसो अम्मा जी साड़े जो गलत का होने अने जो भी कहेना अरब बारफ सच है पर एदे कुल ए पुछो कि एदे पुतर ने सोचे यह कि भी की मेरी तृ बच्चल ने सारे पिंड वेचे कुड़ियां ते मुड्या ने रोला पाई रख किया ऐस दुरान एदे पुतर ने मेरी तीनों वे खलिया एह रिष्टा लेके मेरे कारा आगया, मैं अपड़ी तीनों तीन तीन वारी पुछिया, ते मेरी तीने सिर चुका आखे, एह हुई किया, के माँ जी सची पुछो ना, ते मैं ऐसे मुझे ना व्यां करना जे, अधिन मैंनों दसों अमा जी, मैं किते गलता। ना लम्रे का बाप गलत, ना तू गलत, बलके गलत कोई भी ना, सिर्फ, सिर्फ सोच गलत, तू भी कान खोल के सुन ले, लड़की जब लड़के से बे आई जाए, तो उसके माजी में न जहांके, और इसी तरी यो लड़का तू, तू भी कान खोल के सुन ले, जब मरत किसी औरत से बेहार रचाए, तो उसके माजी में उबी न जहांके, रहा औरत जाद बड़ी नाजुक होवे, कान खोल के सुन ले, किसी लड़की को पसंद करके, उसको बाद धुतकार ना, माफ़ी के काबिल ना, आज कल का हम को यो दस्तूर ही न पसंद, एक लड़की पसंद करन जावे, पूरा खांदान उठके पीचे चल पड़े, लड़की के बाल कैसे, लड़की की आख कैसी रपैर कैसे, कि जाके बच्ची को भेर बकडियों की तरह देके, ऐसी है वैसी है, और घर जाके अराम से कह देवे, हमें बच्ची पसंद ना आए, पकुछारी समझ या ना, जो रिष्टा बनाना हुए, तो इस्दत एतराम से बने, लड़ाई जगडों से ना, के समझ आई, रखे समझ आई, वा माजी वा, बढ़ियां बढ़ियां पचैता वेखियां, बड़े बड़े बर्दान वेखे, पर दाड़े तो गाटी वेखे, आज तो सेरों मेरी, नो नहीं मेरी दिये, अमाजी, बस तुम लोग आपस में सलूक से रहना, दुबारा हमारे करने शिकायत नावे, अमाजी, हुआ क्या था? रखे बताएं, और पहली बार यह ऐसी पंचायद भुखती, वो उसको गिरबान को हाट डाले, वो उससे लड़े, अल्ला माफ, तौबा, तौबा, अरे, चाचा सज्जा, यह मिठाई किस खुशी में लाया हो, तेरानी, अमाजी ने आज अमाजी ने एक और काफर को मुसल्मान किया, है, अभी भी इस चेहर में कोई काफिर था, जो हक पे ना होवे, ओई काफर, बस, खतम, ठीक कहती हैं आप, ना, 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 चाचा सज्जा, मिठाई का टोकरा, इधर इधर दे हो, अकेले बैठके खाओगे क्या, चक्कर आ जामेंगे, जाओ, जाके सो जाओ, बच्चा को स्कूल भेजना सुबा, जा, रिके बताएं, अरे ऐसी पंचायत, अच्छा, तो जरा तफसील से बताईए ना, बात सुन, तू क्यू चसके लेवे, हैं, जा जाके बबरची खाना देख, अमा, एक बात कहूँ आपसे, जिस तरह से आपने इन दो खांदानों को एक किया है ना, मेरे कहने पर, एक बार इजास को शादी के लिए राजी कर दे, कहीं ऐसा नहों कि वो अपनी मर्जी है, ऐसी बात कभी जबान पे बिन लाँ, समझाई, हमार खून है वो बच्ची हमार, हम माने, अजाद ख्याल है पर अजाद ना, फरक हो वे, और बात सुन, हमने तो तेरे मामू, ऐमद हसन को, उसके रिश्टे के लिए खत भी लिख दियो, अच्छा, ये तो आपने बहुत अच्छा किया, हम हमेश अच्छा ही करें, अल्ला हम से अच्छा कराए, शुआ जी कजना मूद जी करने, अच्छा कराए, अच्छा कराए, अच्छा कराए, शुणू, जी एसक्छा कराए, आज जी लुए, जी आज बेगम सहभा जाग गी है, हां जी साथी, ज़हं, अंधे बेरे पास भीजो, अच्छा ज़िए, क्या हुआ ये किसका साथ है जिसको पढ़कर आप पर रशान से हो गया है एजाज को तो तुम जानती हो ना हाँ उसे हमारे खांदान में कौन है जो नहीं जानता यजी आजाद और बेबाक लड़की पहली बार पैदा हुई है हमाजी ने हमें उसके लिए लड़का तराश करने का हुकम दिया तो इसमें परशान होने वाले कौन से बात है रिष्टा करवाने पर तो हज का सवाब में नता है बेशक लेकिन अगर रिष्टा नाकाम हो जाए तो फिर दोनों घर रिष्टा कराने वालों को बदवाएं भी बहुत देते हैं साजदा का रिष्टा भी आप ही ने करवाया और मेरे भाई अस्रम खां का भी रिष्टा आप ने करवाया और माशाळला दोना अपने घर में बहुत खुश है मैं तो कहती हूं बेधड़क ओकर इजाद का रिष्टा भी करवा दो इंशाएला कुछ नहीं होगा लेकिन दो बातों से परेशान हूं मैं पहली बात तो यह है खदीजा के एजास की आजाद ख्याली और बेबाकी शायद ही हमेरे खांदान में कोई बरदाश्ट कर सके और दूसरा खौफ यह है कि अगर इजास को अपने सुस्राल से जरा भी तकलीफ या परेशानी पहुंची तो अम्मा जान इसका जिम्मदार हमें ठहराएंगी क्योंकि बदकिस्मती से मैं उनका सुतेले भाई है लेकिन आज तक आपने उनसे सुतेले भाई हमाना सलूप न उन्हें अम्मा जी कहकर ही बुलाते हैं आपा जी कहकर कभी नहीं बुलाया लेकिन सुतेला पन एक ऐसा सांप है ख़दीजा जो रिष्टों को डसने के बहाने मांगता है अइमद असन आपकी ये बात दिल को लगती है लोकिन अल्ला ताला कभी नेक नेक नियता आदमी का भरम नी तोड़ा करते है अइमद असन प्रिश्च क्या सोच रहे हैं खदीजा मैं सोच रहा हूं कि अल्ला की हिकमत तितनी मुकमल और मुदल है खदीजा मैं अक्सर सोचता था कि हमें अल्ला ने अपनी अलाद क्यों नहीं दे कभी सोचता था कि शायद हम अपनी अलाद के लिए अच्छे माबाप साबित नहीं हो सकते थे कभी सोचता है कि शायद अल्ला ने हमें किसी गुना की वज़ा से इस निमत से महरूम रखा है बिल्कुल इसी तरह मैं भी मगमूम हो जाता हूँ बिल्कुल तुम्हारी तरह लेकिन अर्मिन हसन इसके इलावा हम कर भी किया सकते हैं नहीं खदीजा आज के बाद मैं तुम्हारे चेहरे पर यह गम न देखो और नहीं तुम मेरे चेहरे पर यह बलाल देखो अज़ करो अब और दिखा लो बुश करो चाचा पल्वान जरा अच्छी तरह से इसको भी ना सिखाएं इसको तेल लगा के ला तो फिर इंशालब मौन अच्छा करो अरे नदी मूं क्या कर रही यहां पर और तुम पढ़ रही है खाली देख रहे हो किताब को अरे हलीम सारा दिन बस रसी के साथ लगे रहे ना चोट ना लग जए कही तुमें नहीं आपा अर तु सारा दिन किताब लेके बैठा रहेगा तेरी आवाज नहीं आरे मुझे पढ़ नहीं की अ अज़िए खड़ा ओट वार वार अज़िए अब तुझे मैं लाओंगी न थंडे पानी से तब तु ठीक होगा चल बैठ नदीब टिक के बेढ़ जा आपा दी मैंने मालिष करवानी कैसे निकर वानी मालिष दो दिन से तू नहाया नहीं आज जब तक मालिष करवाके नहा आज नहीं मिलेगा अगर सलीम तु तो यहीं समझ रहना कि मेरा ध्यान नहीं है तुझ पर चला आके सबक सुना मुझे जल्दी आप हृह है यह है क्या आप टुमारे में तो जान हिम नहीं है को पणेरी खाया करो कूछ धिसरी खाया करो हम तो अपने वकल पूरा डेसिरी होगा कर खाया मदर्स यह झाला जरबраз रोंध हो लोगी द्रफ धियान है, बढ़ने को तो बस किसी का दिल नहीं जाता, चल, तुझे तुनिन हो मैं, चल, उठ, चल. क्या, क्या घूर रहे हो हमें, आंक आंको में क्या समझा रहे हो हमें, बात सुरो बेटा, ये जो हम तुमें सिखा रहे हैं न, इसे हुनर कहते हैं, हुनर, और बच्वन का हुनर जो है, वो जवानी में काम आवे हैं, हम अपना सारा तजर्बा तुमें उंडेल रहे हैं, हमारी हिकमत के जानशीन बनोगे तुम जलम नहीं कर रहे तुम पर चलो कूटो उटो जो कूट रहे हो उसे क्या कवे है जूमर अरे बेटा माजून माजून निहारकंदी क्या माजून निहारकंदी माजून निहारकंदी सत्या नास माशाला माशाला आएन लड़के अरे तेरे बाप को तो फिकर ना के तहज्जद के वकर खա खट क्छुट क्छट हमारे सरों पर हतौड़ें बरसा रहे अरे कितनी बार हम तो के मना किये बाप के साथ ना बैठा कर उखे जैसा बाबला हो जाएगा उट क्यों बई क्यों चले यहाँ पर अमा नगरी लगी हुए हाँ लगी है फिर उट भाए हाँ तो चल उट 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 यहाँ से चल अमा यह देखो हम नी हाँ चुड़े है तुमारे सामने इस लाउनडे को हमारे हाँ रहने दो एक दिन फकर करोगी तुम पकर हम जैसे तुम्हार पर फगर कर रहे हम हैं अरे हम नी तो किसमत फूट गई हम तो उस दिन को रोएं जिस दिन हमने अपनी सकीला का हाथ तुम्रे हाथ में और दूसरी लड़की का हाथ नवाब अली के हाथ में दिये क्यों भई? क्या हम इत्ते बुरे हैं? हम अंदाजा कर लो एक शोगदा बाज दूसरा कबूतर बाज उठ लमडे चल हम कह रहे हैं चल हमारे काने चले जा अम्मा कह रही है तो पुट कूट और अपने सर पे भी मारत आके तेरा दिमाग को ले चल लड़के तुम्हारे इजज़त करना हमारी मजबूरी है हाँ तो करो और याद रखो इनसान के अपने हाथ में होती है इज़त तो रखो रखो अपने हाथ में अपनी इज़त हम क्या हम नहीं कूट सकते हैं हां सोने नहीं देंगे तुम्हें कूटेंगे हम बात सुन हसनेन कान खोल के हमारी बात सुन ले हमरे कान में तेरे कूटने की आवाज ना आया अब अब तो हम सारी रात कूटेंगे सीना कूट अपना सीना कूटेंगे देखते हैं हमें कौन रोक हुआ बेटा मन्सूर अली हुकम की दिया माहजूर तुम्हारे अबाहजूर की ओपर कबूतर की बाजी शुरू होने वाली है ये पांदार उन्हें पकड़ा देना और उन्हें कहना कि मैं हंडिया बनाने लगी हूँ अल्ला के लिए भी भूलकर मुसीकी ना लगा दे वरना हम मुसीकी पर जूमते रहेंगे और हांडी साइबा जल भूनकर कोईला हो जेंगे और खाने को कुछ नहीं मिलेगा रात को आपको तो पता है अबबा जान के कबूतर तब ही उलान भड़ते हैं जब मुसीकी शुरू होती है और वो भी उन्हें अवाज में है आप ही हमारी उम्मीदों का मरक्योस हैं आप पे खेलेंगे हैं बाजी बैबा से प्यार करते हो ये पान कबूल कीजिए अम्मा हजूर ने बेजे हैं और इलतमास की है के जब तक रेले गश्ट नहीं बन जाते आज मुसीकी मत लगाएगा बर्खुदा रहे लेंगे ना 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 ऐसा तो नहीं होगा आज हमारी बाजी का दिन है अपनी वाल्दा और हमारी चहिती बेगम सहबसे हमारी दर्बसर्स कीजिए कि हमारे कबूतर हम से जएदा मुसीकी के शौकीन है मुसीकी नहीं सुनेंगे तो बैठ जाएंगे और अगर ये बैठ गए तो हम बाजी हार जाएंगे क्या समझे बदाईए अपनी प्यारी सी वाल्दा मुस्तरमा को अबा हुदूर ने क्या फर्माया आदाब आदाब अबा हुदूर बेटा मोह बली जी अबा हुदूर दर्वाजे पर आकर देखिये बाहिर कोई आया है बेटा साइदा बीबी को बलाएं उनका खाता है अबा हदूर मौसी की बन कर दी दिये अरे बर्खुर्दार अला अपनी वाल्दा मुस्तरमा से फर्माईए यहां चट पर हम जूम रहे हैं वहां सेन में वो जूमती रहे हैं जाइए क्या होगे आपको अगर यह म्यूजिक बंद हो गया तो हमारे कबूतर नीचे आना शुरू हो जाएगे और हमारे कबूतर नीचे आना शुरू होगे तो हम बाजी हाज़ेंगे जाए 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 अरे सुना नहीं आपने जाए हाँ जो चूरियां खिलाई है ना तुझे बेटा अब इत्वा अलाल कर दिये बता दीजिए कि जो नवाब के कबूतर है लखनो वालों के उनकी मिसाल कहां मिलती है कर दो किस एक आता है हम पुछ समझी हो का अमाजी कहता है को यह सी बैसी चीज है हम समझे का कि जाना गो